CTET July सन 2023 के लिए उर्दू के सिलेबस के मुताबिक जो लगातार क्लासेस चल रही हैं, उसमें आज हम चैप्टर पाँच, जिसका नाम है कवायद का किरदार यानी कि Role of Grammar को डिस्कस करेंगे। ये हमारी क्लास नंबर सिक्स है। पिछली पांच क्लासेस की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगी, साथ ही साथ प्रैक्टिस सेट की भी एक प्लेलिस्ट आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगी। अगर आप लोगों ने हमारी वो सभी वीडियोस नहीं देखी हैं तो ज़रूर देखिए। डिस्क्रिप्शन में आपको हमारे टेलीग्राम चैनल की भी लिंक मिलेगी, वहां से हमारे चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, जहां पे आपको इम्पोर्टेंट पीडीएफ और क्लासेस की लिंक प्रोवाइड कराई जाती हैं। तो Role of Grammar क्या होता है, तो याद रखिएगा, जब कभी भी आपको ग्रामर पढ़ाने की बात आए तो ग्रामर को हमेशा कंटेक्स्ट के अकॉर्डिंग यानी कि सियाक के मुताबिक संदर्भानुसार बच्चों को पढ़ाना चाहिए। ग्रामर पढ़ाने की दो विधियां, दो मेथड्स बहुत ही ज़्यादा अहम हैं जो कि अक्सर पूछे जाते हैं। पहला है आपका इस्तिखराजी तरीका, जिसे हम कहते हैं डिडक्टिव मेथड। इस मेथड में क्या होता है, पहले ही बच्चों को रूल बता दिया जाता है और फिर उसी रूल पे बच्चों को एग्जाम्पल्स कराए जाते हैं। जैसे अगर बच्चे मैथ पढ़ रहे हैं तो उनको ये बता दिया जाता है कि sine square theta plus cos square theta equal to one होता है। अब जहाँ कहीं पे भी बच्चों ने ये देखा उसका मान सीधे वो वन रख देंगे। तो ये जो मेथड कहलाता है वो आपका निगमन विधि, डिडक्टिव मेथड यानी कि इस्तिखराजी तरीका होता है। और ये जो तरीका होता है उससे बच्चों को रटना जो है वो बढ़ता है, बच्चों में रटने की सलाहियत बढ़ती है और ये बोरियत वाला होता है। ठीक है, ये अननोन टू नोन जाता है, यानी कि जो इस्तिखराजी तरीका है इसमें हम पहले अननोन कोई ग्रामर का रूल बता देते हैं और फिर उसी रूल पे प्रैक्टिस करवाते हैं। एक और मेथड है जो कि ग्रामर पढ़ाने के लिए सबसे बेस्ट मेथड माना जाता है, वो है इस्तिक़राई तरीका, जिसे हम इंडक्टिव मेथड यानी कि आगमन विधि कहते हैं। इसमें हम पहले एग्जाम्पल देते हैं फिर रूल्स बताते हैं। जैसे बच्चों को नाउन पढ़ाना है तो आप बच्चों से आसपास की चीज़ों के नाम पूछेंगे। जैसे बेटा ये मेरे हाथ में क्या है, मोबाइल है। ये क्या है, माइक है। ये कलम है, ये किताब है, ये पंखा है। तो ये सभी जो चीज़ें हैं ना, सबके अलग अलग नाम हैं। तो इन्हीं नामों को हम कहते हैं इस्म, नाउन, जिसे हिंदी में संज्ञा कहा जाता है। इस तरह से हम बच्चों को समझा देते हैं। तो ये जो समझाने का तरीका है वो डिडक्टिव मेथड नहीं बल्कि इंडक्टिव मेथड है।
जैसे मान लीजिए आपको बच्चों को पढ़ाना है एडजेक्टिव, सिफत क्या होती है, विशेषण किसे कहते हैं, तो कुछ बच्चों से उनकी उनकी खसूसियात पूछिए। सलीम बेटा खड़े हो जाओ, बताओ तुम्हारी क्या खसूसियत है। सलीम कहेगा सर मैं अक्लमंद हूँ। अली तुम्हारी क्या विशेषता है? कहेगा अली सर मैं बहादुर हूँ। दुआ तुम्हारी क्या खूबसूरत अरे विशेषता है, सलाहियत और क्वालिटी तुम्हारी क्या है? तो वो कहेगी मैं खूबसूरत हूँ। तो सलीम की अक्लमंदी, अली की बहादुरी, दुआ की खूबसूरती, यही आपकी सिफत होती हैं। तो इस तरह से जब आप बच्चों को सिफत पढ़ाएंगे तो वो आसानी से समझ लेंगे और जो आप मेथड अप्लाई कर रहे हैं वो मेथड आपका कहलाएगा इस्तिकराई तरीका, यानी कि इंडक्टिव मेथड, ठीक है ना। चलिए अब बहुत सारे कुछ इम्पोर्टेंट पॉइंट्स भी आपको इस चैप्टर में मिलेंगे। सभी अगर आपको डिटेल में चाहिए तो आप हमारे नोट्स को ले लीजिएगा। बहत्तर पचहत्तर चौवन अंठानवे नब्बे पे आप मैसेज करेंगे तो हम सैंपल भेजेंगे जिसमें कोई डिटेल्स होंगी जिन्हें फॉलो करके और मामूली सी रकम बतौर हदिया हमें पेश करके Complete Urdu Pedagogy का नोट्स तेरह चैप्टर पे मबनी है और प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर आंसर की के साथ आपको मिलेंगे। चलिए अब हम इससे रिलेटेड कुछ सवालात करते हैं, आपको बताना है कि जवाब क्या होगा। कहा जा रहा है कि क्लास सिक्स का एक टीचर है, पानी, बारिश, नदी वगैरह जैसे मुख्तलिफ मौज़ूआत पे, वेरियस टॉपिक पे वोकेबलरी यानी कि अल्फाज तलाश करने के लिए कहता है, वोकेबलरी करा रहा है। तो ज़ख़ीरा अल्फाज की टीचिंग के लिए वो कौन सी स्ट्रेटजी, कौन सी योजना, कौन सी हिकमत अमली अपना रहा है? वो क्या सियाक के मुताबिक ज़ख़ीरा अल्फाज करा रहा है या फिर वो पानी, नदी और बारिश चूँकि पढ़ा रहा है इसलिए उसे हम कहेंगे कि वो ई वी एस पढ़ा रहा है, या फिर वो मौज़ूआत और नज़रियात का ख़ात्मा करवा रहा है, या फिर लफ्ज़ और मानी की वो पहचान करा रहा है। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि एक सिचुएशन दी जा रही है, बारिश, पानी और नदी जैसे टॉपिक देके, और फिर उनसे इन टॉपिक से अल्फाज तलाश करने के लिए कहा जा रहा है। तो यहाँ पे जो टीचर है वो सियाक के मुताबिक ज़ख़ीरे अल्फाज करा रहा है, यानी कि वो वोकेबलरी करा रहा है, वोकेबुलरी करा रहा है अकॉर्डिंग टू दी कंटेक्स्ट, संदर्भ के अनुसार वो बच्चों को शब्दकोश करा रहा है, यानी कि ऑप्शन नंबर एक हमारा सही होगा। ठीक है, क्लास सात का एक टीचर है, क्या कर रहा है देखिए, मतन के कवायदी मश्क की तरफ अपने तलबा की तवज्जो मबजूल कराता है, यानी कि जो पैसेज है, पैसेज में जो एक्सरसाइज दी गई है ना, उसकी तरफ वो ध्यान उनका आकर्षित करता है और रियल लाइफ जैसी सिचुएशन से बहुत सारी मिसालें वो पेश करता है। तो बताइए कि उन्हें ग्रुप में और उन्हें ग्रुप में इस पर बहस करने और कवायदी मश्क के उसूल मालूम करने के लिए कहता है, तो इसे आप क्या कहेंगे? तो इसे हम कहेंगे सियाक में कवायद। यहाँ पे भी रियल लाइफ जैसी सिचुएशन है, यानी कि एक कंटेक्स्ट बनाया जा रहा है और उसमें बच्चों को ग्रामर की प्रैक्टिस करवाई जा रही है, तो ये आपका संदर्भ में व्याकरण है। ऑप्शन नंबर एक हमारा सही होगा। अगला सवाल यह कि इब्तिदा में मुख्तलिफ मिसालों के ज़रिए उसूल समझाकर बार बार उन उसूलों की मश्क करना, ये क्या कहलाता है? पहले ही रूल बता देना, पहले ही फार्मूला बता देना और उस पर प्रैक्टिस करवाना, मैंने आपको बताया था डिडक्टिव मेथड होता है या फिर वो इंडक्टिव मेथड होता है। तो मुख्तलिफ मिसालों के ज़रिए उसूल समझाना, यानी पहले एग्जाम्पल देना फिर रूल कराना, ये आपसे पूछा जा रहा है। तो यहाँ पे आपका जो सही जवाब होगा वो इस्तिक़राई तरीका होगा, क्योंकि पहले मिसालें दी जा रही हैं, ठीक है ना। आ रहा है समझ में? आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पे। क्वेश्चन नंबर फोर में क्या पूछा जा रहा है कि ज़बान के एक टीचर के तौर पर कौन सा तरीका इस्लाह करने का सबसे अच्छा है। मान लीजिए कि आप एक लैंग्वेज के टीचर हैं और बच्चे में करेक्शन करना चाहते हैं, उसकी गलतियों की इस्लाह करना चाहते हैं, तो आप क्या करेंगे? आमोज़गार की गलती को आप फ़ौरन सही कर देंगे। जैसे ही बच्चे ने कुछ गलत बोला टोक दो, पहले तुम अपनी गलती सही करो फिर आगे बढ़ो, ऐसे करेंगे? या फिर इस्लाह का काम पूरी क्लास की सरगर्मी के तौर पर किया जाना चाहिए ताकि कोई भी आमोज़गार गलती ना करे। यानी कि अगर कोई बच्चा गलती कर दे तो पूरी क्लास वालों को अटेंशन कराओ, पूरी क्लास वालों को समझाओ कि देखो इसने ये गलती की है, अब आगे कोई ये वाली गलती ना दोहराए। या फिर आप ये कहेंगे कि चलो गलती कर दिया, अब गलती को सुधारने की ज़रूरत ही क्या है। या फिर उस्ताद गलती का एनालिसिस करे, तज्ज़िया करे और उसके पैटर्न को समझे कि किस पैटर्न की वजह से, कौन सा रीज़न है जिसकी वजह से बच्चा गलती कर रहा है, और उसके दोबारा तदरीस देकर आमोज़गार को उनकी गलतियों के बारे में बताएं। यानी कि एज ए टीचर अगर कोई आपका स्टूडेंट गलती करता है तो आप उसकी गलती का एनालिसिस कीजिए, गलती के पैटर्न को समझिए और दोबारा टीचिंग करते हुए उसकी गलती को सुधार दीजिए, ठीक है। तो याद रखिएगा एनसीएफ के मुताबिक जो गलतियां होती हैं वो तदरीसी आमोज़ी अमल का हिस्सा होती हैं, ये टीचिंग लर्निंग प्रोसेस का इम्पोर्टेंट पार्ट होती हैं। गलतियों से बच्चों को इंसाइट मिलती है, बसीरत मिलती है और ये आमोजिश का इशारिया होती हैं और ये टीचर और स्टूडेंट दोनों को उनकी तालीम के बारे में फीडबैक देती हैं, ठीक है। तो ये सभी पॉइंट आप याद रखिएगा। क्लास में सरगर्मी को बामानी करने के लिए उस्ताद को क्या करना चाहिए? आप कोई भी एक्टिविटी कर रहे हैं और वो आपकी एक्टिविटी मीनिंगफुल हो तो आप क्या करेंगे? तो आपकी एक्टिविटी सियाक व सबाक के मुताबिक होनी चाहिए, यानी कि कंटेक्स्ट के अकॉर्डिंग होनी चाहिए। ऐसा नहीं है कि आप पढ़ा रहे हैं मैथ और उसमें आप साइंस और या ज़बान की कोई एक्टिविटी कराएं, नहीं। आप जब कभी भी कोई एक्टिविटी कराएं तो सियाक व सबाक के मुताबिक हो, संदर्भ के अनुसार हो, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हमारा सही है।
किसी सबक को पढ़ाने के बाद उस्ताद मुतअद्दिद मिसालें पेश करती है और उसके बाद तलबा को उस मिसालों के ज़रिए हासिल शुदा जानकारी की बुनियाद पर नए उसूल वज़ा करने के लिए कहती है। यानी कि टीचर ने पढ़ाया, बहुत सारे एग्जाम्पल्स दिए, ठीक है, कि ये सलीम, इसका सलीम नाम है, इसका कलीम नाम है, ये पंखा है, ये ब्लैक बोर्ड है, ये डेस्क है, इस तरह से मिसालें दी और कहा कि ये सभी जैसे मिसालें हैं, ये नामों की, नामों को अगर तुम जमा करोगे तो ये जो नाम है वो क्या कहलाते हैं, तो बच्चा बता देगा कि इसम कहलाते हैं। तो इस तरह से मिसालों के ज़रिए बच्चों से हमने वसूल और रूल बनवा लिए, तो ये आपका मेथड क्या कहलाएगा, तो ये मेथड एग्जाम्पल टू रूल जा रहा है, यानी कि ये आपका इस्तिकराई तरीका है, इंडक्टिव मेथड है, जिसे आप कहते हैं हिंदी में आगमन विधि। ठीक है, उस्तानी तलबा को कुछ पर्चियों पर अधूरे जुमले लिख कर देती है और तलबा को और अधूरे जुमले को उसके सही जुमले से मिलाने के लिए कहती है। तो ये जो क्लासरूम की एक्टिविटी है, इसकी कराने का मकसद क्या है, तो इसका मकसद ये है कि जो सेंटेंस है उसका सही स्ट्रक्चर बच्चे समझ सकें, इसीलिए टीचर पर्चियों पर अधूरे सेंटेंस लिख के देती है और हर स्टूडेंट को वो सेंटेंस पूरा करने के लिए कहती है। तो ऑप्शन ए हमारा सही है। आमोजिश से मुताल्लिक़ कौन सा बयान दुरुस्त है? देखो, लर्निंग से रिलेटेड कुछ स्टेटमेंट हैं। पहला है कि तलबा सबसे अच्छा तब सीखते हैं जब वो उन सरगर्मियों में शामिल होते हैं जो उनके सियाक के मुताबिक हो, या फिर जो उनके सियाक के मुताबिक ना हो, या फिर तलबा बेमानी सरगर्मियों से अच्छा सीखते हैं, या फिर मैकेनिकल एक्टिविटीज़ में पार्टिसिपेट करके बच्चे अच्छा सीखते हैं। तो याद रखिएगा, बच्चे सबसे अच्छा तभी सीखेंगे जब एक्टिविटीज़ उनके कंटेक्स्ट के अकॉर्डिंग हो। तो ऑप्शन नंबर ए हमारा यहाँ पे सही है। ठीक है, कवायद की तालीम के लिए सबसे मुफीद तरीका मैंने बताया था इस्तिकराई तरीका, जिसे हम इंडक्टिव मेथड कहते हैं, सबसे ज़्यादा हेल्पफुल मेथड है ग्रामर टीचिंग के लिए। चलिए आज का आखिरी सवाल करा देते हैं। इसमें सवाल और भी बहुत ज़्यादा हैं, लेकिन मैं चाहता हूं कि आप लोग ख़ुद से पीडीएफ लेके के प्रैक्टिस करिए। ठीक है, मैंने यहाँ पे दस सवाल करा दिए हैं। चलिए अगला सवाल है कि बच्चे जब मेयारी कवायद सीखना शुरू करते हैं, स्टैंडर्ड ग्रामर सीखना शुरू करते हैं, तो उनमें तालीम का जो रुझान है वो आम होता है। क्यों ऐसा होता है? क्योंकि वह बिल्कुल दुरुस्त होने के लिए ज़बान के कवायद को बहुत ही मोहतात अंदाज में, यानी बहुत ध्यान से वो सीखते हैं, या फिर वो ये इमेजिन कर लेते हैं, फ़र्ज़ कर लेते हैं कि आम नहवी कवायद का इतलाक़ तमाम हालात में होता है, या फिर ज़बान में रवां होने के लिए वह कवायद को बरतते हैं, या फिर बच्चे अपने वालिदैन से ज़बान के बुनियादी उसूल सीखते हैं। तो रीज़न क्या है, जब हम बच्चों को स्टैंडर्ड ग्रामर सिखाते हैं तो तालीम की तरफ उनका रुझान बढ़ता है, क्योंकि वो फ़र्ज़ कर लेते हैं कि आम नहवी साख्तों का इतलाक़ तमाम हालात में होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हमारा सही है। ऐसे भी बहुत सारे और क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करने के लिए आप हमारे नोट्स को लीजिए, हमारे चैनल Haidari Study Point को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को शेयर कीजिए। Thank you very much.